स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में kaksha 10 के chitrkla paper HAL के बारे में अध्ययन करेंगे, जो पेपर का कोड है 830 IQ के सभी प्रश्नों को हल करके आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। तो यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन आया हुआ था कि तटस्थ रंग कितने होते हैं, इसमें चार, छः, दो, पाँच, इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो दो जो होते हैं इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसमें सी वाला ऑप्शन क्या है, सही है। जो विद्यार्थी सी पर अगर टिक किए होंगे तो उनका आंसर क्या है, सही है। दूसरा प्रश्न है, ओस्टवाल्ड कलर चार्ट में कितने रंग होते हैं? यहाँ पर भी चार ऑप्शन दिया गया है, सात है, आठ है, नौ है, छः है। तो इसमें आठ वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओस्टवाल्ड कलर चार्ट में आठ रंग होते हैं। कितने द्वितीयक रंग होते हैं? छः, सात, आठ और यहाँ पर नौ। तो इसमें तीसरा वाला में आपको याद रखेंगे ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। द्वितीयक रंग जो होते हैं वह छः होते हैं। अगला प्रश्न है, छत के केंद्र को अलग अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होता है? केंद्रीय आलेखन, कोने का आलेखन, किनारी, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा चार में जो है ए वाला ऑप्शन, केंद्रीय आलेखन का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मोटे ब्रश का नंबर कौन सा है? छः नंबर, चार नंबर, एक नंबर, दो नंबर। तो मोटे अगर ब्रश का प्रयोग किया जाए तो छः नंबर का ब्रश का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नंबर के पेंसिल पर खींची गई लाइन हल्की होती हैं? तो यच जितने कम रहेंगे, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यच टू यच आ गया, यहाँ पर कौन है, टू यच, इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। हल्की लाइन जो होते हैं वह टू एच लाइन से खींची गई अगर कोई पेंसिल है और खींचा गया रेखा है तो वह हल्का बनता है, वह पेंसिल का नाम क्या है, टू एच हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नीला रंग नेत्रों पर क्या प्रभाव डालता है? यहाँ पर दिया है समान, ठंडा, गर्म, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें ठंडा जो है, आ, जो है नीला रंग नेत्रों पर ठंडा प्रभाव डालता है। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या है, सही है। निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक रंग होता है? तो प्राथमिक रंग इसमें दिया गया हरा, नारंगी, बैगनी, लाल। तो लाल जो होता है वह प्राथमिक रंग होता है। इसमें सी वाला ऑप्शन क्या है, सही हो जाएगा। कितने प्राथमिक रंग होते हैं? तो प्राथमिक रंग यहाँ पर दिया गया चार, पाँच, तीन, छः। तो इसमें प्राथमिक रंग जो है तीन होते हैं। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, किस नंबर के पेंसिल पर खींची गई लाइन गहरी डार्क होती हैं?
तो जो बी बड़ा होता है वह डार्क होगा, इसमें मतलब टू बी हो जाएगा, मतलब डी वाला ऑप्शन इसमें क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसमें डी ऑप्शन क्या है, सही है। अगला प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से द्वितीयक रंग कौन सा है? तो द्वितीयक रंग किसे कहते हैं? जब प्राथमिक दो रंग मिलता है उसको द्वितीयक रंग कहा जाता है। तो इसमें द्वितीयक रंग क्या हो जाएगा, नारंगी हो जाएगा। इसमें बी वाला ग्यारह में जो है बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि नीले में लाल रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, बैगनी, पीला, हरा, नारंगी। तो यहाँ पर बैगनी रंग बनेगा। नीला में अगर लाल मिला दें तो बैगनी रंग बनता है। इसमें ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पीला में नीला रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है? बैगनी, हरा, भूरा, नारंगी। तो पीला में अगर नीला मिला दिया जाए तो हरा रंग बनता है। याद रखेंगे, पीला में नीला मिलाते हैं तो कौन सा रंग होता है, हरा, मतलब बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तेरह में जो है बी वाला ऑप्शन सही है। सूर्य के किरणें से कितने रंग पाए जाते हैं? तो सूर्य से कितने रंग पाए जाते हैं? तो इसमें सात रंग पाए जाते हैं। इसमें डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बिना ब्रश के सहायता से कौन से रंग को लगाया जाता है? तो यहाँ पर जल रंग है, पेस्टल रंग है, तेल रंग है, इनमें से कोई नहीं। तो पेस्टल रंग जो होते हैं वो बिना ब्रश के सहायता से लगाया जाता है, मतलब इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। कला शब्द किस भाषा से लिया गया? हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू। तो संस्कृत से लिया गया है। इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। पीले में लाल रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है? तो सत्रह वाला ऑप्शन में देख सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा। तो यहाँ पर नारंगी है, हरा है, बैगनी है, भूरा है, तो नारंगी रंग बनेगा। ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारह में भारत का राष्ट्रीय ध्वज, तो राष्ट्रीय ध्वज में जो है तीन कलर होते हैं, एक वर्णी नहीं होते हैं, वर्णहीन में बिना कलर का, बहु बहुवर्णी, मतलब इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। किनारी डिजाइन का प्रयोग किया जाता है, फर्श का डिजाइन साड़ी के किनारे के लिए, छत के केंद्र के लिए, तकिए के, के लिए। तो साड़ी के किनारे के लिए जो किनारी डिजाइन का प्रयोग किया जाता है, इसमें उन्नीस वाला में जो है बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया कि आकृति को पुनरावृत्ति करने के लिए किस पेपर का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें जो है सी वाला ऑप्शन ट्रेसिंग पेपर का प्रयोग किया जाता है, इसमें सी ऑप्शन क्या है, सही है। अगला यहाँ पे देख सकते हैं जो गणित वाला भी जो क्वेश्चन आया हुआ था, जो विद्यार्थी प्रावधिक कला किए होंगे तो इसमें ध्यान देंगे समबाहु त्रिभुज प्रत्येक कोण, समबाहु त्रिभुज जिसका प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, तो समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं, जिसकी तीनों भुजाएँ और तीनों कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं, प्रत्येक कोण साठ अंश का होता है। इसमें डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही होगा। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो दस जो होते हैं इसमें सेंटीमीटर होते हैं। इसमें ए ऑप्शन जो है सही है। एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं, तो इसमें हो जाएगा सी वाला ऑप्शन हो जाएगा, इसमें जो है दस होते हैं। वृत्त का आकार कैसा होता है, तो वृत्त का आकार जो है गोलाकार होता है, मतलब ये गोलाकार हो जाएगा। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
लिखा है संपूर्ण कोण अंश में कितनी होते हैं? तो संपूर्ण कोण 360 अंश का होता है। इसमें सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। इनमें से कौन सा आकार जो है त्रिभुज का है? तो त्रिभुज का आकार ए वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, त्रिभुज आकार का है। अगला 180 अंश के कोण को क्या कहते हैं? तो 180 अंश के कोण को सरल कोण कहते हैं। इसमें बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। इनमें से कौन सा आकार जो आयतकार है? तो आयतकार इसमें सी वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, आयत है। वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? तो वर्ग का प्रत्येक कोण नब्बे अंश होता है। इसमें बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला दिया रेखा किसे कहते हैं? दो बिंदुओं के बीच की दूरी को रेखा कहा जाता है। इसमें ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। मापनी में पहले बड़े मुख्य भाग पर क्या लिखा जाता है? तो जीरो लिखा जाता है। मतलब जब भी शुरू करते हैं मापनी से तो जीरो एक दो तीन चार जो है आपको लिखा जाता है। तो बड़े मुख्य भाग पर क्या लिखा जाता है? तो यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर जीरो से चालू होता है। मुख्य जो भाग होते हैं वो जीरो से। समकोण कितने अंश का होता है? तो नब्बे अंश का होता है। नब्बे अंश का कोण को समकोण कहा जाता है। लिखा है कि एक अर्धवृत्त में त्रिभुज बनाया गया है। अर्धवृत्त में यहाँ पर त्रिभुज बना दिया गया है और एक कोण यहाँ पर नब्बे अंश दे दिया गया है। तो दो कोणों को जोड़ेंगे तभी नब्बे अंश आएगा। तो इसका मतलब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला दिया गया यदि साठ अंश के कोण में एक कोण तीस अंश से दूसरा को तो तीस अंश दिया तो तीस और जोड़ लेंगे तो साठ बन जाएगा। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसमें सही हो जाएगा। वर्ग की चारों भुजाएं की माप कैसी होती हैं? चारों भुजाएं बराबर होती हैं। वर्ग में चारों भुजाएं आपस में बराबर। सोलह का जो है बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। गहरी डार्क लाइन खींचने के लिए किस नंबर का पेंसिल का प्रयोग करते हैं? तो टू बी होता है। ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। यदि एक वृत्त का कोण 120 अंश का है तो दूसरा कोण कितना हो जाएगा? तो 360 में से 120 घटा दीजिए, कितना हो जाएगा? 240 अंश हो जाएगा। इसमें आपका ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। हल्की लाइन खींचने के लिए किस नंबर का पेंसिल का प्रयोग करते हैं? तो टू एच पेंसिल का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है कि समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं? तो समबाहु त्रिभुज जिसके तीनों कोण आपस में बराबर होते हैं, यानी जिनकी तीनों भुजाओं से अंतःकोण बराबर होते हैं, जिनकी तीनों भुजाएं बड़ी छोटी असमान होती हैं, जिनके आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, इनमें से कोई नहीं। तो याद है समबाहु त्रिभुज की जिसकी तीनों भुजाएं में बने अंतःकोण क्या होते हैं? बराबर होते हैं। इसमें अंतःकोण जो है बराबर है। इसमें ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। और यहाँ पर अगला प्रश्न जो आया हुआ था, यहाँ देख सकते हैं प्राकृतिक दृश्य में प्रश्न पूछा गया था और यहाँ पर जो है परावर्धिक कला के जो है क्वेश्चन आए हुए थे। स्मृति कला में देख सकते हैं कौन कौन से प्रश्न पूछा गया था। तो आज के इस वीडियो में सभी बीस प्रश्न का बहुविकल्पी बताया गया। आपका कितना प्रश्न सही हुआ है एक बार कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।